ओम नमस्षिवाई बहुत सारे प्रेशन आ रहे हैं कि अगर पहले दिन में ना हो पाए मासिक धर्म से वशी करन तो क्या करें और अगर पहला दिन मिस हो जाए तो क्या मैं दूसरे दिन कर सकती हूँ या फिर ये मैं अगर रख लिए हूँ और फिर कभी कर दूँ भविश्य में कभी कर दूँ तो ये जो है बहुत सारे ऐसे कोश्चिनार थे जो कि मुझे लगा कि ये मुश्किल है जो प्रोसेस मैंने बताया आपको तो आज मैं आपको बताऊंगा एकदम सरलतम प्रोसेस जो कि मासिक धर्म से आपके पती को आपके वश में कर देगा आपको बस करना इतना है कि अपने पहले दिन का खून इस यंत्र के पीछे लगा कर अपने पती का और अपना नाम लिख देना है और इसको किसी सुनसान स्थान में गाड देना है या फिर चलते हुए पानी में बहा देना है ऐसा आपको तीन मासिक करना है तीन मासिक का जो पहला खूनों का वो इस पर लगाईए और ये यंत्र बनाकर आपको किसी बहते वे पानी या नदी में इसको बहा देना है या फिर किसी सुनसान जगह पर जाएगा जहांपर कि कोई आता जाता ना हो उस जगह पर आप इसको गाड़ के आजएगा तो यकीन मानिए ग्यारा दिनों के भीतर भीतर आपका पती चाहे कितना ही पत्थर रिल क्यों ना हो वो भी आपके सामने खुटने टिकेगा मैंने इस यंत्र से नजाने कितनों के घर बचाएगा जब रिष्टा बिल्कुल ही टूटने वाला हो तब यह चीज़े काम आती है अगर इन चीज़ों में विश्वास ना हो तो इनको बिल्कुल कता ही ना कीज़ेगा क्योंकि किसी भी तंत्र किसी भी मंत्र का जो प्राण है वो विश्वास होता है अगर आपको विश्वास ही नहीं और फिर भी आप ये कर रहे हो जमरस्ती तो ये चीज आप के लिए नहीं बनी है इसको मत कीज़ीगा अगर आप पूर्ण विश्वास के साथ इसको करोगे तो यकीन मानिए पहले दिन से आपको असर देखना शुरू हो जाएगा मेरे पास काफी कॉल जाते हैं जिनमें कि मैंने ऐसे ऐसे चमतकार देखें जिनको मानव मस्तिश्क सोच भी नहीं सकता हमारी सोच जहां तक पहुँच नहीं सकती ऐसे ऐसे चमतकार मैंने इन छोटे-छोटे कर्मों से देखें तो अपना सर्वस में इस पर नचावर कर दीजिए इसके बाद देखेगा आप जो चाहते हैं वो आपको ज़रूर मिलेगा किसी भी तरह की जानकारे के लिए मुझे कॉल कीजेगा 999-284-1625 धन्यवाद